अब चलिए खबरों का रुख करते हैं। Ratlam के ढोडर में पांच दिन पहले लापता हुए युवक का शव बरामद कर लिया गया है। युवक का शव परवलिया डेरों के पीछे एक कुएं से बरामद किया गया। युवक की उम्र 20 साल है, उसका नाम लोकेश है। लोकेश एक नवंबर से लापता हो गया था। दो तारीख को पुलिस ने गुमशुदगी की रिपोर्ट दर्ज कराई थी। इसके बाद से लापरवाही बरतने के आरोप में एसपी ने चौकी प्रभारी को सस्पेंड कर दिया। बीते चार दिनों से पुलिस की अलग अलग टीम युवक की तलाश कर रही थी। उधर अब पुलिस मामले में छह आरोपियों को हिरासत में लिया है।
NDTV ग्राउंड जीरो पर यह रिपोर्ट बता रहा है। आप देख सकते हैं कि यह वह कुआं है जहां से लोकेश उनका जो है जो उसका शव जो है यहाँ से बरामद किया गया है। यह परवलिया क्षेत्र कहलाता है, परवलिया के डेरे हैं यहाँ पर और इस पूरे यहाँ से कुछ ही दूरी पर सड़क भी है और तमाम आवाजाही वाला जो है क्षेत्र है। लेकिन यह एक खेत है जहाँ पर इसके सुबह जो है अभी पता लगा है जब शव से बदबू आने लगी तो आसपास के लोगों ने पुलिस को सूचना दी है और यहाँ पर जो है गुमशुदगी का जो थे उनका शव बरामद किया। हमारे साथ उनके परिजन के भी हैं। आ, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम राम प्रसाद चौहान है।
रमजा जी, क्या हुआ है, कैसे आपको पता लगा सब?
सर पहली बात तो ये गुमशुदगी नहीं है, वो यहाँ आए थे, मतलब यहाँ क्या जावरा वहाँ जा रहा थे सांवरा जी, तो बीच में यहाँ ढाबे पे रुक गए थे। रुकने में वो डेरे पे, डेरे के अंदर चले गए घूमने के लिए, तो वहाँ उनका कोई विवाद हुआ सिगरेट विगरेट के चक्कर में, वहाँ से विवाद हो गया। तो तू तू मैं में थी तो आदमी निकल के आ गए बाहर, कोई दिक्कत नहीं बोले। वैसे ही वो बाहर आए, ढाबे पे खाना खाने लग गए। अंदर से ये बीस पच-, ये बीस पच्चीस लोग आए, ने आते से उनको ढाबे के बाहर निकाला और मारना चालू कर दिया। उनने मारना चालू करा तो वहाँ के परिजन उन थे, उन लोगों ने थोड़ा छुड़ाया, छुड़ाने के बाद सबको अलग अलग कर दिया। तो ये सारे के सारे भगे, तो ये भगे तो इधर सीधे सांवरा जी इधर भगे, क्योंकि यहाँ के ऐसी लोकेशन बताते हैं लोग कि यहाँ पे अगर, अगर कुछ विवाद हो जाता तो मारते हैं, गाड़ी घोड़े छीना लेते हैं, पैसे छीन लेते हैं, यहाँ पे अधिकतर ये केस होते रहते हैं। तो वो सीधे इधर भगे, बोले गाड़ी अपन बाद में ले लेंगे, गाड़ी छीना लेंगे फिर क्या करेंगे, तो वो इधर भगे। तो इधर भगने में उन लोगों ने गाड़ी पीछे लगाई, तो जो बाकी लोग थे वो उस तरफ कूद गए, क्रॉसिंग से उस तरफ हो गए और वो सीधा चला गया। सीधा चला, उसके बाद इन लोगों ने इधर कैमरे की लोकेशन नहीं, इधर पकड़ा धकड़ी करी, उसको मारपीट करा और वो कर दिया।
कुछ बोला नहीं आप लोगों ने? बोला था उनको कि क्या क्या घटनाक्रम हुआ है कुछ?
सब बोला था ना, बाकी उनने कुछ करा ही नहीं।
फिर
वो हमारे को तीन दिन तक तो कैमरे ही दिखाते रहे कि रिकॉर्डिंग दिखाते रहिए, ये जा रहा है, वो जा रहा है, वो जा रहा है, वो जा रहा है। फिर चौथे दिन वो एडिशनल एसपी सर आए, जब जाके इंक्वायरी हुई।
हुए हुए सब दिखा उन्होंने।
उसके पहले कुछ हो ही नहीं रहा था,
उसके पहले कुछ नहीं हो रहा था।
वो जो डेरे वाला इनका मेन बॉस था वो रोज थाने पे आता था, चाय नाश्ता कराता था, बाकी उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई।
कुछ नहीं हो रहा था। वो रोज आ रहा था।
ये तो मोहरे हैं साहब।
इस वक्त मेरे साथ Ratlam एसपी अमित कुमार साहब हैं, जिनसे हम जानेंगे कि किस तरीके से ये पूरा घटनाक्रम हुआ था। सर, किस तरीके से ये पूरा घटनाक्रम हुआ है?
देखिए, ये जो है एक घटनाक्रम कुछ इस तरीके से हुआ कि लगभग नौ युवक जो हैं वो लगभग सभी अठारह से चौबीस साल के, वो उज्जैन से यहाँ पे डोडर में आए थे और आने के बाद इनका जो लोकल किराना दुकान है वहाँ पे सिगरेट के पैसे को लेकर के 10 या 15 रुपए में देने को लेकर के विवाद हुआ। बाद में ढाबे के पास मारपीट हुई और फाइनली जब मारपीट हुई तो बाकी लड़के भाग गए, लेकिन एक लड़का लोकेश तंबोलिया वो जो है फरार, वो सॉरी वो मिसिंग हो गया, वो लापता हो गया था। लापता होने के बाद जो है हमारे पास सूचना लगभग 3 तारीख को आई और उसी के बाद गुम इंसान कायम करने के बाद कार्रवाई की गई और सर्चिंग के लिए टीम लगाई गई थी। आज आ, जो है जो बॉडी थी वो लड़के की मिली है। लगभग 6 व्यक्तियों को पुलिस अभिरक्षा में लिया गया है और प्राइमा फेसी अभी जो है मर्डर का केस जो है एवं डिस्ट्रक्शन ऑफ एविडेंस का प्रतीत हो रहा है।
तो कितना चैलेंज था, क्योंकि चार दिन से लगातार टीमें जो है लगभग छः से सात टीमें काम कर रही थी और 200 से अधिक जवान लगाए थे। और यहाँ तक ये भी है कि आपने जैसे ही ये मामला आपके सामने आया तो आपने चौकी प्रभारी को सस्पेंड, तो कितना चैलेंजिंग रहा?
बिल्कुल, देखिए ये काफ़ी चैलेंजिंग केस था, एक ब्लाइंड केस था। पहला तो सबसे पहले इसमें चौकी प्रभारी ने गलती ये की कि उसने जो है शिकायत में मारपीट के भी तथ्य थे, लेकिन उसने इसको जो है करते हुए तत्काल आरोपियों को उठाया नहीं था। इसके कारण ही जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमारे जो है मिस हुए थे, समय मिस हुआ था। मैंने तत्काल जो है चौकी प्रभारी को लापरवाही पर निलंबित किया था। साथ ही साथ उसके बाद काफ़ी चैलेंजिंग रहा था ये लगातार रात भर हमने जो है डेरों की सर्चिंग की, डेरों की सर्चिंग करने के बाद ड्रोन्स को यूज किया, वाटर ड्रोन्स को भी यूज किया। पहली बार हमने वाटर ड्रोन को भी यूज किया क्योंकि जो भी वाटर बॉडीज थे उसमें सर्च किया। लगभग 200 से ज़्यादा पुलिसकर्मी लगातार दिन रात जो है सर्चिंग कर रहे थे। नदी हो चाहे नाले हो चाहे यहाँ पे खाइयाँ हो, उन सभी को हमने सर्च किया था। और हमारी नॉलेज में ये 4 तारीख के शाम को आया था, आज ये 6 तारीख के दोपहर होते होते हमने क्लियर कर दिया था इसको। तो लगातार लगभग 36 घंटे तक पुलिसकर्मी, लगातार 200 पुलिसकर्मी जो इसमें लगे रहे थे।